नमस्कार दोस्तो तो चलिए जैसा कि आप लोगों को पता है कि लोकसभा चुनाव हुए थे 2019 में और शाथ में बिधान सभा चुनाव भी हुए थे कुछ राज्यों में तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग लोकसभा और बिधान सभा के बारे में तो याद रखेंगे 17 भी 2019 के मद्द हुए लोकसवा चुनाओ के साथ साथ आंदरप्रदेश, अरुनाचलपिदेश, उडीसा और सिक्किम, राज्यों के विधान सवा चुनाओ भी संपन हुए थे इसी समय याद रखिए 30 मई 2019 को नरेंद मौधी ने दूसरी बार भारत की प्यधान मंत्री की रूम में सपत लिए याद रखिए यहां जवाहलाल नहरू और इंदरा के बाद तीसरी बार ऐसा हुए जब पूर्ण बहुमत से जीतने वाले किसी प्यधान मंत्री को लगातार दूसरी बार पूर्ण बहुमत के साथ जनताने देश की कमान सौपी हूँ तो याद रखिए पहले थे धयवाहलाल नहरू दूसरे तें इन्दा गांधि और तीसरें नर्ण मोधी अब बात करते हुए सरकार दोवारां चल-संसाधन नदी विकास और गंगा सर्रक्षं मंत्रा लय तथा प्रेये जल्टा मंत्रा लय का बिल ये करके एक नया मंत्रा लय जल सक्ती मंतराले गठित किया है सत्रहवी लोकसवा चुनाव पईडाम और पिरमुक राजनितिक दलों दवारा फ्राप सीटों का वितरण इस विकार है किस दल को कितनी सीटे मिली यह सब देखते है याद रखिए लोकसवा में 545 सीटे है जिनमें से 549 जनता दवारा चुने जाते है और दो राष्टती मनोनीत करता है दो लोगों चलिए तो किस दल को कितनी मिली है लोकसवा में देख लेते हैं ने तो सबसे पहले राजनितिक दल हो गया यह 2019 हो गया और 2014 की भी सीटें दियो है तो सबसे पहले भारतिय जनता फार्टी बीजेपी याद रखिए 2019 में 303 सीटें मिली है बीजेपी को और 282 सीटें 2014 में मिली हुई थी फिर दूसरे नंबर पर कांगरेस राष्टी है कांगरेस तो याद रखिए इसे 52 सीटें मिली है 2019 में और 2014 की चुनाओं में 44 सीटें मिली हुई थी तो विपक्च में बैठने से फिर से बंचित रहे गई भी कांगरेस याद रखिए 10% सीटें चाहिए होती है विपक्च में बैठने के लिए ठीक दस परसें थी फिर देविड मुन्नेत कडगम तो याद रखिए इसे 24 सीटें मिली 2014 में इसे 0 सीटें मिली थी एक भी नहीं मिली थी ठीक है फिर यू वर्जन सेमिक रथाईव कांगरेस पार्टी तो इसे 22 सीटें मिली है 2019 में और पछले चुनाओ 2014 वाले में 9 सीटें मिली थी फिर है कॉंगरेस फिर है ओल इंडिया त्रमूल कॉंगरेस तो याद रखिए इसे 22 सीटें मिली हैं 2019 में और 2014 में मिली थी 34 सीटें फिर है सिपसेना तो इसे 18 सीटें मिली हैं 2019 वाले चुनाओ में और 18 सीटें पिछले चुनाओ में 2014 में भी मिली थी फिर जन्तादल उनाइटेड तो याद रखिए इसे 16 सीटे मिली, 2019 की लोकसवा चुनाओ में, 2014 की लोकसवा चुनाओ में 2 सीटे मिली थी, फिर बीजो जन्तादल तो याद रखिए 12 सीटे मिली और 2014 की चुनाओ में 20 सीटे मिली थी, बहुजन समाज फाइटी तो याद से 9 सीटें मिली हैं और पिछले चुनाओं में 2014 वाले में 11 सीटें थी आंगे देखते हैं लोकसवा चुनाओं के तह सबसे कम उम्मे की सांसद बने हैं चन्नानी मूर्मू 25 वर्सके हैं याद रखिये कोई भी लोकसवा चुनाओं तभी लड़ सकता है सदर्सका जब उसकी उम्म 25 साल हो और ये सबसे कम उम्मे की सांसद हैं चन्नानी मूर्मू इन्होंने उडिशा के क्यो जहर से बीचू जनता दल के टिकेट पर चुना लड़ा 19 जून 2019 को राजिस्थान के कोटा से भाजापा सांसद ओम बेला को निर्वरो 17 वी लोकसवा का अध्यक्च चुना गया है याद रखिये एक आएस्थाई अध्यक्च भी होता है जो सबको सफद दिलाता है तो उलेकनी है कि इससे पहले बीरंद कुमार खटीक टीकम गड़ो लोकसवा चुनाओ से हैं मदपदे से कुछ 17 वी लोकसवा के लिए प्रोटेम स्पीकर चुना गया था ठीक अंगला है 17 वी लोकसवा का चुनाओ में सबसे अधिक मतों से जीत हासिल करने वालों में भाजापा के सी यार वाटिल नौ सारी गुजरात से पित्थमिस्तान किया है इन्हों ने 6,89,666 मतों से विजय प्राप्त की तो सबसे जांदा बोटों से जीतने वाले हैं सी यार वाटिल याद रखे लोकसवा चुनाओ में अब तक के सबसे वड़ी जीत भाजापा के ही फीतम मुंडे 6,96,00,000 मतों के साथ के अंतर सिफराप्त हुई थी इन्होंने 2014 में वीड सीट महाराष्ट से उप्चुनाओ में यह उप्लबदी हासिल की थी लेकिन इस बार 2017 भी लोकसवा क और 68 मतों से विजय प्राप्त की थी अंगला उत्तर पे देश याद रखे, 11 महलाएं चुनी κα börjar लोग सत्रवी लोकसवा के लिए उस उत्तर भी लोकसवा में कुल आन्दप्रदेश अरुनाचलपदेश उडीशा सिक्किम की विधान सवाओं के चुनाओ याद रखे निरवाचन आयोग द्वारा जारी आन्दपदेश विधान चुनाओं पैजडाम के तजगन मुहन रेड़ी के नितुते वाली यूजन योजन सेमेक रथाईव कॉंग्रेस प्राप्ती को सरवादिक सीटों पर विजय प्राप्ती है याद रखिए आंध पिदेश में 175 सीट हैं जिनमें से 100 इंक्याउं सीट प्राप्त की हैं इसने जे आर रेड़ी जगन मोहन रेड़ी ने यह वजन सेमेक रथाईव कॉंग्रेस प्राप्ती है इसकी जबकि एन चंद वायव उनाइडू कि नेतत्त वाली तेलगू देशम प्राप्ती ने मात तेई सीटें प्राप्त की याद रखे 30 माई कब 30 माई 2019 को आंध्यदेश के ततकालिन राजपाल एसल नर्सिंभाव ने बाई एस कॉंग्रेस की पिरमुक यदूगुरी संधित्ती संधित्ती जगन मोहन रेड़ी को राजजिका मुकमंत्री पत की सपत दिलाई है जगनन्ना नाम से लोगत्विरी है जगन मोहन रेड़ी ने भारत राज में आंध्यदेश राज में उपमुकमंत्री ने उपत की है पांच जिनमें से पी सुवाश्चंद वास के नारायन स्वामी एक आली किष्ण स्री निवास और उसपिस श्रीवनी पमुला तथा अमजत बासा सेख सामेले इसमें पिर है अहुणा चल पेदेश में भारतिये जनता पाइटी सबसे वड़ी पाइटी के रूम में उबरी है इस पाइटी को 60 सदस्तिये विदामा सबाचुनाओं में 21 सीटें पराप्त हुई है अहुणा चल पेदेश में बीजेपी को 29 मई 2019 को पेमा खांडू ने अहुणा चल पेदेश के मुकमंत्री के रूम में सपथ लिए याद रखे राज में यह पहला उसर है जब पूर्टा भारतिये जनता पार्टी के नेत्तिवाली निर्फाजी सरकार के गठन हुए है फिर आती है उडिशा उडिशा में 70 रोड बीजू जनता दल को सरवादी के 112 सीटे फिर आप तुई है इसके बाद भारतिये जनता पार्टी को 23 मुखमंत्री पाद की सपत लिये फिर यथ 32 सतसी है सिख्किम की बात करें सिख्किम इदाम सभा में 17 सीटे प्राप्त करके सिख्किम करांती कारी मोच tai सबसे बड़ी पार्टी बनीौ और 15 सीटे प्राप्त करके सिख्किम डियें प्रेंट दूसरे स्थान पर रही है तो यहां के मुखमंत्रिय सिक्क्यम करांती मोच्छा के नेता प्रैम सिंग तमांग पी एस गोले नाम से लोगफ्री है ने 27 मई 2019 को सिक्क्यम के नए मुखमंती के रूम में सपत गहन किये उन्होंने देश में सबसे लंबे समय तक मुखम सवा चुना हुए थे उनसे संबंदित तथ थे अंगले लेक्चर में हम लोग बात करेंगे 2019 में जो लोकसवा के चुना हुए उसमें किस मंत्री को कौन-कौन से मंत्री बने है और उन्हें कौन-कौन सा विभाग मिला हुआ है